पहला प्रश्न है कि दिसंबर 2000 केस में किस संस्थान के द्वारा James Babe Space नाम से दुनिया के सबसे बड़े टेलिसकोप को लाँज किया गया ध्यान रखेगा ये टेलिसकोप लाँज किया है अमेर्की Space Agency नासा ने किस ने लाँज किया नासा ने launch किया है तो option यहाँ पर B हो जाएगा correct देख सकते हैं कि total 10 billion से ज़्यादा लागत में इस telescope को design किया है NASA ने और यहाँ पर इसे European Space Agency का जो कवरू Space Center है वहाँ से इस telescope को launch किया गया है तो अगर हम लोग Hubble telescope की बात करें तो उससे भी यह 3 times बड़ा है तो option यहाँ पर B हो जाएगा फिलहाल correct अगला प्रशन है कि हाल ही में NASA ने किस भारतिय मूल के डंक्टर को अंत्रिच यात्री की रूप में चुना है तो इनका नाम है अनिल मेनन बहुत ही जाद महत्पूर्ण है ध्यान रखिएगा जो अनिल मेनन है उनको यहाँ पर अंत्रिच यात्री की रूप में NASA ने चुना है तो option फिलहाल C हो जाएगा हमारा correct अगला प्रशन है कि नॉमबर 2021 में किस स्पेस एजन्सी के द्वारा DART मिसन को लॉंज किया गया तो यह जो DART मिसन है इसको भी लॉंज कर दिया है NASA ने तो यहाँ पर option हमारा B हो जाएगा correct अब यह DART मिसन है क्या देखे इस मिसन के अंतरगत NASA ने एक प्रकार के अपने तकनीक का परिच्छन किया है यानि कि मान लेते हैं future में कोई asteroid है जो की हमारे प्रत्वी की तरफ बढ़ रहा है तो NASA ने एक ऐसी छमता डबल अब कर ली है जिसके जरिये वह इस asteroid को आपके अंतरिच में ही नश्ट कर सकता है जो कोई asteroid हमारे प्रत्वी की तरफ बढ़ रहा है तो DART का मतलब ही है Double asteroid Redirection Test यानि कि उसका जो direction है उसको NASA बदल सकता है अब option यहाँ पर B हो जाएगा correct अगला प्रेशन है कि नॉवंबर 2021 कीस में United Nation Environment Program ने किस संगठन के साथ में मिलकर के अंतर राष्टिये मिथेन उत्सर्जन बीदसाला का सुबरम किया है तो ये भी बहुत ही महत्मोर प्रेशन है ध्यान रखेगा इसको European आयोग के साथ में मिलकर के launch किया गया है तो option फिलहाल C हो जाएगा correct तो ध्यान रखेगा G20 सम्मिलन जो इस साल हुआ है उसी के दवरान United Nation Environment Program ने European Commission के साथ में मिलकर के इसको launch कर दिया है तो यहाँ पर option C होगा correct अगला प्रशन है कि हाल ही में किस देश ने सैन ने संचार उपगरा सिरा क्यूज 4A को launch किया है तो यह जो संचार उपगरा है इसको launch किया है France ने तो यहाँ पर option हमारा D हो जाएगा correct अब इसको France ने launch क्यों किया है देखे इसके पीछे का region यह है कि France तो वैसे हमारे Europe का country है लेकिन अगर हम लोग France की बात करें तो इसके बहुत सारे जो territory है वह आपको पूरी दुनिया में देखने को मिलेंगे अब जाहर से बात है इसके कई सारे territory है तो इसके बहुत सारे scenic भी उन territory में रहते हैं तो इसी दिए इस संचार उपगरा को France ने launch किया है जिससे ये जो आपके विभिन अस्थानों पर France के scenic है वह आपस में communicate कर सकें तो ध्यान रखेंगे इसके बारे में option D हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि नौमबर 2021 में किस देश ने 200 के पहले पिर्थवी विग्यान उपगरा को launch किया तो ये जो पहला पिर्थवी विग्यान उपगरा है इसको launch किया है बंद आखो वाले चाइना ने किसने चाइना ने launch कर दिया है तो option फिलहास C हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि नासा और इस्रो का जो सहुक्त mission है जिसका नाम है निसार निसार का मतलब है नासा इस्रो सिंथेटिक अपर्चर रडार तो ये एक satellite है जिसको नासा इस्रो के साथ में मिल करके 2023 में launch करेगा तो यहाँ पर option B हो जाएगा correct अब सवाल ये उड़ता है कि ये mission किस purpose से launch किया जाएगा तो जो हमारे भूमी का surface है उसमें किस प्रकार से परिवर्टन आ रहा है इसी सबके आकलन के लिए नासा इसको launch कर रहा है तो ध्यार रखेगा option B होगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि 12 अगस्त 2021 को इसरो के द्वारा किस rocket की सहता से G.I.S.A.T.1 satellite को launch किया गया था हाला कि ये जो launch है वो fail हो गया था अब इसको इस साल यानि कि 2022 में launch किया जाएगा फिलहाल के लिए आप लोग ध्यान रखेगा कि इसमें GS LV F-10 rocket का योज हुआ था तो option हमारा A होगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि October 2021 केस में NASA ने आपके कौन से ग्रह के लिए Lucy Mission को launch किया है तो ये जो Lucy Mission है इसको launch किया गया है ब्रहस्पती के लिए तो option यहाँ पर हमारा D हो जाएगा फिलहाल के लिए correct दरसल आप सभी को ये पता होगा कि जो हमारा ब्रहस्पती है माल लेजिए यहाँ पर मंगल है यहाँ पर ब्रहस्पती है तो इसके बीच में आपका एक asteroid belt है asteroid belt है तो जाहर सी बात है इसमें बहुत सारे हमारे चुद्रग्रह है तो उन्ही में से आठ चुद्रग्रहों के अध्यन के लिए नासा ने आपके Lucy Mission को launch कर दिया है तो option D होगा फिलहाल correct अगला प्रश्ण है कि अक्टूबर 2020 में किस देश ने अपने पहले sour invasion उपग्रह को launch किया है तो ये जो sour invasion उपग्रह है इसको launch किया है चाइना ने नाम इसका क्या है तो इसका नाम है जी है जरूर ध्यान रखेगा नाम चाइना ने इसको launch किया है तो option B हो जागा फिलहाल के लिए correct अगला प्रश्ण है कि जून 2021 में किस Space Agency के द्वारा सुक्र ग्रह के लिए जो invasion mission है इसको launch करने की घूशना की गई तो ये जो invasion mission है इसको launch करेगा European Space Agency कौन launch करेगा European Space Agency के द्वारा invasion mission को launch किया जाएगा तो यहाँ पर option B हो जाएगा फिलहाल correct ये देख सकते हैं Arian 6 rocket का यहाँ पर यूज करेगी European Space Agency और NASA के साथ में मिल करके इसको launch किया जाएगा तो यहाँ पर फिलहाल B होगा अगला प्रशन है कि NASA के द्वारा किस ग्रह के उपग्रह के लिए Europa Clipper Mission को launch किया जाएगा तो प्रशन का उत्तर इसी प्रेश्ट में छिपा हुआ है अगर आपको यह पता है कि Europa किसका मून है तो आप इसका उत्तर आसानी से दे सकते है Europa की बात करें तो यह हमारे ब्रहस्पती ग्रह का एक उपग्रह है और इसी के अध्यान के लिए NASA के द्वारा यूरोपा कलीपर मिसन को लांज किया जाएगा तो ध्यान रख्येगा आप्सन यहाँ पर हमारा D हो जाएगा करेक्ट अगला प्रशन है कि अगस्त दोहजारे केस में किस स्पेस एजंसी के द्वारा यूटेल सैट क्वांटम सेटलाइट को लांज किया गया तो यह जो सेटलाइट है इसे लांज कर दिया है यूरोपाइन स्पेस एजंसी ने किसने लांज किया यूरोपाइन स्पेस एजंसी ने लांज किया है तो यहाँ पर आप्सन D हो जाएगा ध्यान रखेगा ये पहली बिस्त की वाणजिक री प्रोग्रामेबल सेटलाइट है यानि कि यहाँ पर जो सेटलाइट ये लॉंज की गई है इसके प्रोग्राम को आपके प्रतवी से कंट्रोल किया जा सकता है और इसमें परिवर्तन किया जा सकता है यूरोपियन स्पेस के द्वारा ओप्सन डी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट अगला प्रशन है कि जुलाई 2020 किस बिलेनियर ने नियू सेफर्ड रॉकेट एरोप्लेन से स्पेस की यात्रा की है तो ये जो यात्रा है ये जिब बिजोस साहब ने किया ओप्सन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट अब इ इसमें जो आपके वैली फंग गये थे ये दुनिया के सबसे एजर्ड बैक्ति बन गये हैं जो की इस्पेस में जा चुके हैं और इसके अलावा एक इसमें लड़का गया था जिसका नाम ओलिवर डेवन है ये दुनिया के सबसे कम उम्र के इस्पेस यात्री बने है तो दो रिकार्ड महत्पूर्ण बने हैं वैली फंग सबसे अधिक उम्र के बैक्ति बने और ओलिवर डेमन सबसे इवा बने जो की इस यात्रा में गये थे तो आप्शन डी होगा फिलहाल करेक्ट अगला प्रशन है कि मई दोहजार कीस में किस इस्पेस इजंसी ने चांद पर पा 2019 में हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस किया था इसका नाम है बोला टाइल्स इन्वेस्टिगेशन पूलर एक्स्प्लोरेशन रूवर यानि की नासा एक रूवर को भेजेगी जो की आपके चंद्रमा पर जाएगी 2030 में और उसकी सता पर पानी की खोज करेगी तो आप यानि कि अगर उस पार्टिकुलर देश पर कोई मिसाइल से हमला होता है तो यह जो सेटलाइट सिस्टम है वो उसके बारे में पहले से बता देगा और उसे नश्ट कर देगा तो यह लॉंज कर दिया है अमेरिका ने किस ने लॉंज किया अमेरिका ने लॉंज किया तो यहा कि ये satellite अभी launch नहीं हुआ है फिलहाल के लिए आपको ध्याँ रखना है कि European Space Agency ने इसके launch की घोशना की थी तो option यहाँ पर C हो जाएगा correct ये देख सकते हैं कि लकड़ी से बना हुआ कुछ इस परकार का ये satellite है नाम इसका रखा गया है वीजा उडसेट अब आप मेंसे कई सारे लोगों ने हो सकता है ये पढ़ा हो कि New Zealand ने इसको launch कर दिया है तो फिलहाल ये आपकी वही satellite है जिसको European Space Agency launch करने वाली थी और इसको New Zealand के rocket lab से launch किया जाना था फिलहाल ये launch नहीं हुआ है अभी तो option C हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि NASA का जो Hubble टेलिस्कोप है इसने किस उपगरा के उपर जलवास्प के उपस्थिती का पता लगाया है तो ध्यान रखिएगा जो Hubble टेलिस्कोप है इसने ये बताया कि जो Ganymede नाम का हमारा उपगरा है इसके सर्फेस पर कुछ जलवास्प मौझूद है तो यहाँ पर option A हो जाएगा correct दरसल Hubble टेलिस्कोप ने 1998 में एक तस्बीर ली थी और यहाँ पर उस तस्बीर के बारे में जब NASA ने एनलसिस किया तो उनको पता चला कि ब्रहस्पती का ये जो चंद्रमा है Ganymede इसके उपर आपके वाटर भी पर मौझूद है तो यहाँ पर option A हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि NASA के द्वारा कौन से उपगरह के लिए Dragonfly मिसन को launch किया जाएगा तो NASA के द्वारा ये जो मिसन है वो हमारे सनी का जो उपगरह है जिसका नाम Titan है उसके लिए launch किया जाना है तो option A हो जाएगा फिलहाल correct ये जो मिसन है ये June 2027 में प्रस्तावित है और इसके अंतरगत NASA आपके Titan के उपर एक rotor craft भीजेगा तो यहाँ पर option A हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि American Space Agency NASA का जो आगामी चंद्रमा के लिए मिसन है उसका नाम क्या है ये बहुत ही महत्पूर्ण है ध्यान रकेगा इसका नाम है Artemis क्या नाम है Artemis इसका नाम है तो यहाँ पर फिलहाल option D हो जाएगा correct तो इसे आपके सितंबर 2024 में launch किया जाना है और इसके अंतरगत ये भी प्लान है कि चंद्रमा के उपर नासा पहली महिला को भी भेज़ सकता है और इसमें जो भी लोग जाएंगे वे तंबू औगैरा लगा करके चंद्रमा के उपर एक डेड़ महिने रुकेंगे भी तो ध्यार रखेगा ओप्सन D होगा फिलहाल करक अगला प्रशन है कि वर्शे 2022 में किस देश के द्वारा सुपर बिट टेलिस्कोप को launch किया जाएगा तो ये जो सुपर बिट टेलिस्कोप है इसको भी launch करेगा अमेरिका यानि कि यहाँ पर ओप्सन D हो जाएगा करक सुपर बिट की बात करें तो इसका पूरा नाम है सुपर बैलून बॉर्न इमेजिंग टेलिसकोप तो आपको पता होगा कि नासा का जो हबल टेलिसकोप है उसका समय धीरे-धीरे समाथ हो रहा है तो उसी के अस्थान पर यहाँ पर नासा नए टेलिसकोप को लॉंज करेगा जिसका नाम होगा सुपर बैट तो ध्यान रखेंगे ओप्सन D हो जाएगा यहाँ पर करक अगला प्रशन है कि जुलाई 2021 केस में नासा के कैसनी अंत्रिछ्यान ने किस उपगरा पर मिथेन गैस का पता लगाया है तो अगर हम लोग मिथेन गैस की बात करें तो इसका पता इन्होंने लगा लिया है टाइटन के उपर यानि कि जो हमारे सनी का उपगरा है टाइटन उसी के उपर नासा के कैसनी अंत्रिछ्यान ने मिथेन गैस का पता लगाया है तो यहाँ पर option B हो जाएगा फिलहाल correct अच्छा सनी देव की बात हुई है तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि सनी के पास में ही सबसे ज़्यादा वर्तमान में बयासी उपगरा है ये प्रशन ओलेडी आ चुका है परिच्छा में तो ध्यान रखेगा option B हो जाएगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि इसरो के द्वारा जो पहला मानो सहित अंतरिच मिशन है इसको किस वर्स लांज किया जाना प्रस्तावित है तो ये जो मिशन है ये आपका बिना क्रू मेंबर के 2022 में लांज किया जाएगा पाइलेट बेसिस पर और फाइनली इसक में 2023 में हमारे देश का जो इसरो है वह भारत के पहले ब्यक्ति को इस पेस में भेजेगा अपनी तरफ से option यहाँ पर हो जाएगा B फिलहाल के लिए correct तो आपको ध्यान क्या रखना है कि 2022 में यहाँ पर भेजा जाएगा पहले हमारे क्रिव को यानि कि एक जो इन्हों ने ब्योमित्र नाम का रोबोट बनाया है और फिर 2023 में यहाँ पर हम लोग भेजेंगे पहले ब्यक्ति को तो option B होगा correct अगला प्रशन है कि भारत किस देश के साथ मिलकर सुक्र ग्राह के लिए एक mission को launch करेगा तो अगर हम लोग भारत की बात करते हैं तो भारत के द्वारा यहाँ पर जो सुक्र ग्राह के लिए mission होगा इसे launch किया जाएगा फ्रांस के साथ मिलकर किस के साथ फ्रांस के साथ तो यहाँ पर option B हो जाएगा फिलहाल correct mission का नाम क्या है तो mission का नाम है सुक्रियान 1 तो इसे या तो 2024 के दिसंबर महिने में या फिर आपके मद्धे 2026 में launch किया जाना है इसमें आपके GSLV Mark II rocket का योज किया जाएगा option B होगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि भारत के द्वारा जो चंद्रमा के लिए चंद्रियान 3 mission है या किस वर्ष के लिए प्रस्तावित है तो आपको पता ही होगा कि जो हमारा चंद्रियान 2 launch हुआ था 2019 में 22 जुलाई को उसमें जो हमने lander launch किया था वो crash हो गया था तो उसी mission को एक बार फिर से इसरो launch करेगा 2022 में तो ध्यान रखेगा चंद्रियान 3 इसका नाम होगा option A हो जाएगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि किस space agency ने एक साथ 143 satellite launch करके इस रो के record को तोड़ दिया है तो ये जो 143 satellite है इसको launch किया है हमारे space X ने किस ने launch किया Elon Musk की जो company है space X इन्होंने 17143 satellite को launch किया और NASA का इसरो का जो 2017 का record था 104 satellite का उस record को इन्होंने तोड़ा है तो ध्यान रखेगा option A हो जाएगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि project loan किस company की एक महत्वा कांशी पर्योजदा है तो project loan की बात करें इसे launch किया था Google की parent company alphabet ने जिसके अंतरगत इनका ये target था कि जो भी दुनिया के remote areas हैं वहाँ पर हम लोग free में internet सुद्धा प्रवाइड कराएंगे तो ये जो income mission है इसको इन्होंने पिछले साल बंद कर दिया है तो option C alphabet हो जाएगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि April 2020 केस में किस देश ने अपने मंगल गरह के rover का जो नाम है उसको रख दिया है जुरोंग तो ये रखा है चाइना ने option यहाँ पर D हो जाएगा फिलाल correct अगर आपको याद हो तो चाइना के द्वारा वर्ष 2020 में मंगल के लिए एक mission को लॉंग किया गया था जिसका नाम था तियान वेन वन क्या नाम था तियान वेन वन इसी के अंतरगत इन्होंने मंगल के उपर एक rover भेजा था और इसी rover का नाम अब इन्होंने रख दिया है जुरोंग तो जरूर ध्यान रखेगा option D हो जाएगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि April 2020 में किस देश के द्वारा Neo 01 नाम से एक robot prototype को launch किया गया तो यह जो robot prototype है इसको launch किया है चाइना ने किस ने launch किया चाइना ने तो यहाँ पर option B हो जाएगा फिलहाल के लिए correct अब यह करेगा किया robot तो रोबोट जाएगा और जो हमारा low earth orbit है जहाँ पर बहुत सारे आपके satellite के मलवे है उन मलवे को यह करेगा साफ तो ध्यान रखेंगे option B चाइना होगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि मई 2020 में जो अमेर्की Space Agency NASA है इसके प्रशासक का कारिभार किशने ग्रहण किया तो NASA के जो नए प्रशासक बने है इनका नाम है बिल नेलसन जरूर ध्यान रखेगा option हमारा D हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि फरवरी 2021 केस में Space X के किस प्रोटो टाइप रॉकेट में लेंडिंग के दवरान बिसपोर्ट हो गया तो यहाँ पर इस स्पेस एक्स ने स्टार्ट सिप SN9 को लांज किया था जिसमें लेंडिंग के दवरान बिसपोर्ट हो गया तो यहाँ पर option D होगा फिलहाल करेक्ट अगला प्रशन है कि फरवरी 2021 केस में इसरो के द्वारा किस रॉकेट के सहायता से अमेजॉनिया वन सेटलाइट को लांज किया गया अलड़ी यह प्रशन दो तीन एक्जाम में आ चुका है तो ध्यान रखेगा यहाँ पर PSLVC-51 रॉकेट का योज किया ग अगला प्रशन है कि 9 फरवरी 2021 केस को किस देश के होप प्रोब मिशन ने मंगल की कच्छा में प्रवेश किया है तो यह जो होप प्रोब मिशन है इसको लॉंज किया था UAE ने जो कि पहला अरब कंती बना है जिसने मंगल के लिए किसे मिशन को लॉंज किया है तो यहाँ प और वेरिटास को लॉंज करने की घूशना की है तो ये जो दोनों मिसन है वो आपके लॉंज किये जाएंगे सुक्र ग्रह के लिए बहुत ही मात्पूर्ण है जरूर ध्यान रखेगा एक का नाम डाविंसी प्लस है दूसरे का नाम है वेरिटास तो आप्सन यहाँ पर D हो जा लगाएगा उसी प्रकार से अगर हम लोग डाविंसी प्लस की बात करें डाविंसी प्लस बेरिटास की बात करते हैं तो जो आपके सुक्र का भूगर्विक इतिहास रहा है उसके बारे में पता लगाएगा तो जरूर ध्यान रखेगा एक मिसन का नाम है डाविंसी प्लस ए लांज किया जाएगा तो यह जो cyber 2 है इसे launch किया जाएगा NASA के द्वारा किसके द्वारा NASA के द्वारा तो यहां पर option A हो जाएगा फिलहाल के लिए correct तो देख सकते हैं यह जो आपके NASA का mission है इसका मुख्यरूप से उद्देश यही है कि हमारे ब्रम्हान में जो तारों के संख में चीन ने जो आपके संजाओ 12 human mission को launch किया था उसमें इसने कितने astronaut को भीजा था space में तो ध्यान रखेगा इसमें total तीन astronaut को भीजा गया था option यहां पर C हो जाएगा फिलहाल correct तो यह देख सकते हैं यह तीन लोग है और इनका मुख्यरूप से परपच था कि जो चाइना अ उसको इन्होंने assemble किया था तो option यहां पर फिलहाल C हो जाएगा हमारा correct अज़र साइबर टू तो मैंने आपको बता ही दिया है कि इसे NASA ने launch किया है तो यहां पर option A हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि April 2020 में किस space agency के द्वारा seals mission को सफलता पूर्बक launch किया गया तो यह जो seals mission है इसको भी NASA ने ही launch किया है option हमारा C हो जाएगा correct अच्छा seals का नाम भी ध्यान रखिएगा इसका पूरा नाम है spatial heterodyne infant interferometric emission line dynamics spectrometer तो मुख के रूप से इसका उद्देश है कि जो हमारा interstellar space है उसमें किस प्रकार से आपके particle म drift हो रहा है उसके बारे में ये पता लगाए और जो हमारे sun का magnetic bubble है उसके बारे में भी ये पता लगाएगा तो option C हो जाएगा correct आखरी प्रेशन है कि मई 2000 केस में किस देश ने cargo spacecraft तियान जाओ 2 को इस पेस में launch किया तो नाम से आप समझ सकते हैं इसको launch कर दिया है चाइन ने यहाँ पर option A हो जाएगा फिलहाल correct तो ध्यान रखेगा नाम इसका है तियान जाओ 2 और यह आपका एक cargo space craft है तो यहाँ पर option A हो जाएगा फिलहाल correct तो इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो नीचे कमेंड में टाइप करिए का yes I can do it थैंक्स पर वाचिंग जै हिंद जै भारत और सबसे जरूरी पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत